क्या आपने कभी ज्वेलरी को इस तरह से इस्तेमाल किया है? अगर नहीं किया है तो अब कर लीजिए। तो आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, पूरा देखिएगा। अगर पसंद आए तो फैमिली दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिएगा ताकि मेरे अगले वीडियो का मैसेज आप तक सबसे पहले पहुँच सके। तो पहला टिप है हमारा स्ट्रॉबेरी को लेकर। जब भी हम मार्केट से स्ट्रॉबेरी लेकर आते हैं ना, तो इस तरह से पैकेजिंग में होती है और हम क्या करते हैं, इसको नॉर्मल टैप वाटर से क्लीन करके यूज़ कर लेते हैं। लेकिन ऐसे हमें बिल्कुल भी नहीं यूज़ करना है। इसमें काफ़ी सारा जो है बैक्टीरिया वगैरह रहता है, डस्ट होता है, क्योंकि काफ़ी दिन का ये रखा हुआ होता है, हमें फ्रेश तो नहीं मिल पाता है मार्केट से। तो इसके लिए आपने क्या करना है, इसको एक बाउल में डाल देना है और इस तरह से डालने के बाद हमें क्या करना है, ये जो लीफ है ना, अगर आप उतारना चाहो तो पहले भी उतार सकते हो। और अब हमें लेना है थोड़ा सा नमक, जो हम खाने में इस्तेमाल करते हैं वही नमक हमें लेना है और इसको हमें स्ट्रॉबेरी पर डाल देना है। इसके बाद हमें लेना है पानी और पानी हमें इतना डालना है कि स्ट्रॉबेरी अच्छे से डूब जाए और इसको हमें 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। 10 मिनट बाद हमें एक बर्तन लेना है और उसमें हमें जितनी भी ये स्ट्रॉबेरी है ना, इस तरह से हमें निकाल लेनी है। तो इसकी जो लीफ लगी रहती है इसको हमें हटा देना है और इसको हमें साइड में रख लेना है। तो जो स्ट्रॉबेरी है ना, अगर आप इसको थोड़ा सा रब कर देंगे तो और अच्छे से क्लीन हो जाएगी। बस हल्के हाथों से ही इसको हमें रब कर देना है। तो देखिए इस तरह से हमें जो है इसको हल्का हाथों से रब कर देना है। इससे जितना भी डस्ट वगैरह होगी वो सारी की सारी छूट जाएगी और नमक की वजह से क्लीनिंग बहुत ही बढ़िया तरीके से होती है। तो जब भी आप स्ट्रॉबेरी लाएँ, इसको नमक के पानी में ज़रूर डाल के रखें। इससे जितने भी बैक्टीरिया वगैरह होंगे वो सारे के सारे ख़त्म हो जाएंगे। और इसके बाद आप दो से तीन बार इसको नॉर्मल पानी से वॉश करके आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया सा ट्रिक है। इस तरह से जितने भी बैक्टीरिया वगैरह होते हैं ना, वो सारे के सारे ख़त्म हो जाएंगे और आप इसको यूज़ कर पाएंगे। तो उम्मीद करती हूँ टिप आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगला टिप है हमारा कैलेंडर को लेकर। तो जब भी हम कैलेंडर लाते हैं ना, तो इस तरह से रोल होता है और जब हम इनको लगाने की सोचते हैं तो जब हम इसको खोलते हैं तो इस तरह से देखिए खोलते हैं, वापस से ये रोल हो जाता है। तो इसके लिए बहुत ही बढ़िया सा टिप, आपको क्या करना है, कैलेंडर को जो है अपोजिट साइड इसको रोल कर देना है इस तरह से। जिस साइड ये रोल होता है उसके अपोजिट साइड हमें रोल कर देना है। तो इससे कैलेंडर बहुत ही बढ़िया से स्ट्रेट हो जाता है और वापस से रोल होके नहीं आता है। तो जो भी कैलेंडर आपको लगाना है ना, आप इसी तरीके से बैक साइड इसको रोल कर दीजिए और अब आप खोलेंगे तो ये बिल्कुल भी रोल होके वापस नहीं आएगा। तो कुछ लोग क्या करते हैं, इसको दबा के रखते हैं, जिससे बहुत ही अच्छे से ये तुरंत का तुरंत स्ट्रेट नहीं हो पाता है, हो जाता है लेकिन टाइम लगता है। इस तरीके से आप बहुत ही जल्दी से कैलेंडर को स्ट्रेट कर पाओगे और यूज़ भी कर पाओगे। तो है ना फ्रेंड्स, कमाल का आइडिया। इस तरह से आप कैलेंडर को रोल करके टांग सकते हो। अगला टिप है हमारा बच्चों की ड्राइंग को लेकर।
तो होता क्या है कि बच्चे लोग जब ड्राइंग वगैरह करते हैं तो उनको कभी-कभी क्या होता है कि सर्कल बनाने की ज़रूरत पड़ जाती है और जो सर्कल बनाने के लिए प्रकार आता है ना, कभी-कभी नहीं होता है, तो उस केस में क्या करें? तो उस केस में आप बहुत ही बढ़िया सा जुगाड़ू टिप को यूज़ कर सकते हैं। तो आपको लेना है इस तरह के सेफ्टी पिन। तो यहाँ पर मैंने सेफ्टी पिन ले लिया है। अब हमें क्या करना है, जो भी सेफ्टी पिन है ना, इसमें हमें एक पेन को इस तरह से लगाना है। जो पीछे के साइड पॉइंट रहता है वहाँ पर एक पेन हमें लगाना है और जहाँ से हमें सर्कल बनाना है वहाँ पर एक पेन को इस तरह से रखना है और इसको घुमा देना है। तो देखिए इस तरह से बहुत ही आसानी से सर्कल बन जाता है, वो भी बिना प्रकार के। तो जब भी बच्चों के पास प्रकार ना हो तो आप इस तरह से सेफ्टी पिन को यूज़ करके सर्कल बना सकते हो। अगर आपको छोटा सर्कल बनाना है तो आप छोटा वाला सेफ्टी पिन जो होता है ना, उसका यूज़ कर सकते हो। तो है ना फ्रेंड्स, कमाल का आइडिया। इस तरह से हम अपना जुगाड़ू टिप को यूज़ करके अपने काम को आसान बना सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये टिप भी आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इन छोटे-छोटे टिप्स को यूज़ करके अपना काफ़ी सारा पैसा और समय बचा पाएँ। तो कैसा लगा आपको ये आइडिया कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो चलते हैं अपने अगले टिप की तरफ। अगला टिप है हमारा ज्वेलरी को लेकर। तो ज्वेलरी का इस्तेमाल जो है हम सभी लोग करते हैं, लेकिन होता क्या है कि जो ज्वेलरी होती है ना, कभी-कभी हम इस तरह की जो छोटी-छोटी ज्वेलरी होती है एक साथ रखते हैं, तो जो हमें छोटा सा पेंडेंट या फिर कुछ भी चाहिए होता है तो इसको हमें ढूँढने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है और कभी-कभी तो ये उलझ भी जाते हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने इसको पेयर का जो है इसके एक में फंसा के रखा है ताकि ये गुम ना हो। तो आपको इसे कैसे रखना है आज मैं वो तरीका बताने वाली हूँ। तो आपने क्या करना है, जितनी भी ज्वेलरी है आप इस तरह से ले लीजिए और इसको हमें एक साथ बिल्कुल भी नहीं रखना है, क्योंकि एक साथ रखेंगे तो ये उलझ ही जाएगी। तो इसके लिए हमें लेना है एल्युमिनियम फॉइल। तो यहाँ पर मैंने छोटा सा टुकड़ा ले लिया है, ये मेरे पास वेस्ट पड़ा हुआ था। तो आप इसमें जो है वेस्ट एल्युमिनियम फॉइल का भी यूज़ कर सकते हो। और इस तरह से देखिए छोटा पेडेंट है तो छोटा सा टुकड़ा आप एल्युमिनियम फॉइल का ले लीजिए और इसमें रैप करके रख दीजिए। इससे हमें डबल बेनिफिट होगा, एक तो ये उलझेगा नहीं और दूसरा इसमें अच्छे से रैप होने की वजह से इसका शाइन भी बिल्कुल नहीं जाएगा। तो बहुत ही बढ़िया सा तरीका है, इस तरह से आप एल्युमिनियम फॉइल में इनको रैप करके रख सकते हो। अगर बड़ी ज्वेलरी है तो आप थोड़ा सा बड़ा एल्युमिनियम फॉइल का टुकड़ा ले दीजिए, उसमें आप रख दीजिए। और इस तरह से जो हमारे मंगलसूत्र वगैरह होते हैं ना, जो बहुत ही पतली डिज़ाइन के होते हैं, अगर ये एक दूसरे से फंस जाएँ तो कभी-कभी इनके टूटने का भी डर रहता है। तो आप इन चीज़ों को भी इसी एल्युमिनियम फॉइल में रैप करके रख सकते हो। तो देखिए इस तरह से हमें इसको अच्छे से स्ट्रेट कर लेना है और उसके बाद इस तरह से फोल्ड करने के बाद आप इसको आसानी से रख सकते हो और बिल्कुल भी इसमें ये उलझता नहीं है, जैसा हम रखते हैं हमें वैसा का वैसा ही मिलता है। तो देखिए मैं आपको खोल के भी दिखाऊंगी तो इस तरह से बिल्कुल भी ये नहीं उलझता है, चाहे जितना भी पतली डिज़ाइन का कोई भी आपका ज्वेलरी हो आप इसको इस तरह से रख सकते हो। तो है ना फ्रेंड्स कमाल का आइडिया। इस तरह से हम इसको ऑर्गेनाइज़ करेंगे और काफ़ी कम स्पेस में हम काफ़ी ज़्यादा ज्वेलरी को रख पाएंगे। तो कभी-कभी हमारे पास इतने ज्वेलरी बॉक्स नहीं होते हैं कि सबको हम अलग-अलग रखें। तो देखिए इस तरह से आप एक ही डिब्बे में काफ़ी सारी ज्वेलरी को रख पाओगे और बिल्कुल भी ये उलझेंगे भी नहीं और स्पेस भी कम लेंगे। तो है ना फ्रेंड्स कमाल का आइडिया। इस तरह से जब आपको चाहिए है तो आप एल्युमिनियम फॉइल को खोलकर यूज़ भी कर सकते हो। तो कैसा लगा आपको ये आइडिया कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगला टिप है हमारा सिल को लेकर। तो इसका इस्तेमाल हाँ, कभी-कभी होता क्या है कि हम काफ़ी ज़्यादा दिन बाद करते हैं तो ये रखे रखे काफ़ी ज़्यादा गंदा हो जाता है, मतलब डस्ट वगैरह आ जाती है। तो जब भी इसे दोबारा से आप यूज़ करें तो आपको लेना है इस तरह का स्टील स्क्रबर और इसके ऊपर हमें थोड़ा सा पानी डालना है और इस तरह से देखिए रब करना है। तो इस तरह से जब हम इसको रब करेंगे ना तो जितनी भी गंदगी इसके दांत में फंसी होगी वो सारी की सारी निकल जाएगी। अगर आप पुराना स्क्रबर नहीं यूज़ करना चाहते हो तो आप यहाँ पर नया स्क्रबर भी यूज़ कर सकते हो। और मैं आपको दिखाऊंगी कि इसमें कितनी ज़्यादा गंदगी जो है वो इस तरह से निकल जाती है। अगर आप इस तरह से नहीं क्लीन करेंगे तो जो भी हम इस पर पीसेंगे ना वो सारा का सारा जो भी हम पीसेंगे उसमें आ जाएगा। और देखिए कितना सारा इसमें गंदगी निकला हुआ है। तो बहुत ही बढ़िया सा ट्रिक है, छोटा सा है लेकिन बहुत ही यूज़फुल है। तो जब भी आपको सिल दोबारा से यूज़ करनी है, काफ़ी दिन बाद आप इसको यूज़ कर रहे हैं तो इस तरह से क्लीन ज़रूर कीजिएगा। तो उम्मीद करती हूँ टिप आपको हेल्पफुल लगी होगी। तो आज का वीडियो कैसा लगा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इसी तरह के यूज़फुल वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहाँ से देख सकते हो। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching.